आप सभी का स्वागत है। और BPSC जो AUDUTOR का रिजल्ट आया है उसमें इंटरव्यू में किस तरह का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था। तो मैं कुछ बता देता हूँ अगर आप उसे पढ़ते हैं, क्योंकि ये समय कम होता है इंटरव्यू में, सेलेक्टेड टॉपिक्स पढ़ना होता है, अलग से कोई आपको किताब पढ़ना नहीं है। लेकिन चूँकि जो भी आप पास किए हैं सभी के लिए इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड अच्छा ही रहा होगा, तो मैं बता दूँ, कुछ टिप्स बता देता हूँ जिससे आपकी तैयारी हो सके। बेसिकली देखिए, जो एलेवेंथ का जो एलेवेंथ का जो एन सी ई आर टी का जो इंडियन इकोनॉमी है, अभी ट्वेल्थ में चलता है सी बी एस ई में, बिहार बोर्ड में एलेवेंथ में चलता है। इंडियन इकोनॉमी का जिस्ट मतलब हर चैप्टर का जो समरी है उसको पढ़ लीजिएगा, क्लियर है। साथ ही साथ आपका इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड से ही है तो यही का यानी कि ट्वेल्थ का जो माइक्रो है एंड मैक्रो है एन सी ई आर टी, उसको पढ़िए। तीसरा टॉपिक हम जो बता रहे हैं वह का पब्लिक फाइनेंस। पब्लिक फाइनेंस आप पढ़े होंगे तो पब्लिक फाइनेंस का जो टैक्स स्ट्रक्चर है, खासकर जीएसटी है और जो फाइनेंस कमीशन है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा। चार नंबर में है एक ऑडिटर पेपर होता है, जो अकाउंट्स के विद्यार्थी होते हैं उन्हें पढ़ना होता है। तो इसका जो शुरू का इंट्रोडक्शन पार्ट है ऑडिटर का, ऑडिटर बुक आती है, उसमें जो चैप्टर वन है ना, बस उसको आपको पढ़ लेना, पूरा डिटेल्स आपको नहीं करना है। उसके साथ ही साथ देखिए, इसमें इंडियन इकोनॉमी हो गया, माइक्रो हो गया, पब्लिक फाइनेंस हो गया, ऑडिटर हो गया, और जो करेंट जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है बिहार सरकार की, और जिस पोस्ट के लिए आप ज्वाइन करना है उसका बैकग्राउंड आप एक बार देख लीजिएगा। इस तरीके से आपका इंटर ये हमारा सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं होती है। जो भी कोविड के बाद हमारा अर्थव्यवस्था इफेक्ट रहा, हमारा अभी जो युद्ध चल रहा है यूक्रेन का, रसिया का, उसमें हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था पे क्या फ़र्क पड़ेगा या आने वाला कल में क्या फ़र्क पड़ेगा, तो करेंट घटना चक्र से चक्र से सभी को जोड़ कर देखना है। साथ ही साथ जो कुछ कॉमन टॉपिक है, inflation, deflation, demand, supply, market, तो बेसिकली ट्वेल्थ वाला किताब पढ़िएगा तो उसमें आपका जो है मार्केट में perfect competition, monopoly, monopolistic competition और ओलिगोपोली भी थोड़ा सा दिया है, तो ये सभी को देख लीजिएगा। प्योर कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन में अंतर क्या है, तो एक बेस है, क्योंकि आप पहले भी पढ़े होंगे तो वो भी नोट्स होगा, उसको देखना है। लेकिन इससे क्या होगा, आपका जो छोटे छोटे चीज़ इंटरव्यू में बहुत लेंथी चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाती हैं और बहुत लोग आपको सुनना आधा घंटा आपको सुनेंगे नहीं। तो कोई भी चीज़ों को कम शब्दों में कैसे व्यक्त करें, ये आपके अंदर आइडिया होना चाहिए। तो वैसे जो हमारा इंटरव्यू का बैच है और वो आप चाहेंगे सभी लोग ज्वाइन कर ले, उसके लिए मैंने चार सौ पचास रुपया आप लोगों से सहयोग राशि रखा है। इस ग्रुप में सभी लोग रहें, काफ़ी अच्छा इंटरव्यू जाएगा। वैसे जो नहीं भी है, मैं बता दिया कि इस तरह से आप पढ़िएगा तो इससे भी आपका इंटरव्यू काफ़ी अच्छा जाएगा। वैसे कोई भी एक्स्ट्रा इश्यू आता है इंडियन इकोनॉमी का, उसको भी थोड़ा सा पढ़िएगा, उतना समय आपके पास रहता नहीं है। इसलिए होगा क्या कि आप जितना अधिक से अधिक ग्रुप डिस्कशन करें, बैठ कर डिस्कशन करें, एक दो मॉक टेस्ट दें, उससे आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। साथ ही साथ जितने तरह का डॉक्यूमेंट्स उस सभी को अरेंज करके जाएं, तब आपका इंटरव्यू अच्छा जाएगा। क्लियर? ऐसे ही इंटरव्यू का मैं टिप्स आपको बीच-बीच में देता रहूँगा और डेली का डिस्कशन है, क्लास है, आप सभी लोग ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद।